Hello everyone, welcome back to our channel, this is Umish Bhardwaz once again with all of you, दोस्तों PRT, TGT, PGT और इनके साथ ही साथ Librarian and Special Educator की post के लिए Recruitment 2019 to 2020 session के लिए notification आउट हो चुका है, आप apply कर सकते हैं, आज ही की date यानिगी 30th June 2019 में ये notification आउट हुआ है मैं complete news, notification link and complete detail आपके साथ share करता हूँ, देखिएगा दोस्तों ये notification, ये recruitments जारी की गई है, Atomic Energy Education Society की तरफ से और जैसा की आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैं आपको mark करकर भी दिखा देता हूँ 29th June 2019 and notice for recruitment for regular teachers के लिए AES 1-2019 और इसके सामने ये जो आप PDF का link देख रहे हैं, इसके उपर क्लिक करेंगे, तो आपके सामने एक notification complete open हो जाएगा, मैं दिखा देता हूँ आपको कैसा होगा दोस्तों कुछ इस तरीके का ये notification आपके सामने open होगा, और यहाँ पर आपको एक बात और बता दूँ कि women's के लिए special relaxation मिला है age में, 10 साल का relaxation मिला है, कम नहीं होता है और number of vacancies बले ही कि यहाँ पर आपको कम देखने को मिले, लेकिन हाँ, आपके पास एक option रह जाता है, कि आपको fill करनी है, और बहुत सारे candidates, सिर्फ ये number of vacancies देखकर ही, ये fill करते ही नहीं है application, और कई बार ऐसा होता है कि ये सभी post भी खाली चली जाती है, देखिएगा, यहा यहाँ पर आपके पास EWS का option भी दिया हुआ है, अगर आपने certificate बनवाया है, नहीं बनवाया है, मैं एक complete process उसके लिए भी आपको बता दूँगा, कि कहां से form लेना है, कैसे देला है, इवन मैं form भी आप लोगों तक पहुचा दूँगा, आप अपने printout से या उसकी copy निकल चाहिएगी PGT Hindi Physics Chemistry के लिए Post Graduation चाहिए, संस्किर्ट Graduation होनी चाहिए, Hindi होना चाहिए, एक Language होनी चाहिए, Physics के लिए PG होना चाहिए, Physics Electronics या Applied Physics से Nuclear Physics से हो सकता है, Chemistry के लिए भी सेम चीजे हैं कि PG होना चाहिए Chemistry से या Bio Chemistry से और साथ ही साथ ब्याड होना चाहिए, Essential Qualification में अगर आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर Post-Wise TGT के लिए भी दिया हुआ है, आप यहाँ पर स्क्रेंशोट ले सकते हैं, अपने सब्जेक्ट के अकोडिंग हो सब चीजें देख सकते हैं, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा Librarian Post के लिए भी यहाँ पर Elisibility Criteria Essential Qualification के लिए बताया और साथ ही साथ यहाँ पर Special Educator का भी दिया हुआ है, मैं आपको Relaxation वाली जो बात बता रहा था, वो भी आपको दिखा ही देता हूँ कि क्या है Relaxation, क्या है Age Criteria and Relaxation का जो भी चीज़ बोली गई ही वो देख लिजएगा, भई Age Relaxation में S.E.S.T. के लिए 5 एर्स का है, Other Backward Class के ल बहुत होता है, और AWS अगर Employ है, तो उनके लिए 5 साल का है, तो यह form है, यह मैं description section में इसका complete link भी देदूँगा, और यह जो notification है, इसका link भी देदूँगा, वहाँ से आप complete चेक कर सकते हैं, और प्लीज, फिल जरूर कीजीगा form, ठीक है, इससे जो DTPSB के candidates हैं, या KVS के candidates ह रहेगा, किस तरीके का paper आता है, कैसे वो apply, कैसे वो किस तरीके से approach कर सकते हैं, और साथ ही साथ आपकी DTPSB की vacancies भी बहुत जल्द आपको देखना को मिलेंगी, उन सभी candidates के लिए भी यह paper अगर देखर आते हैं, बहुत helpful रहता है, उनकी तयारी continuity में रह जाती है, जो मिलता है, लिए धिती है beispielsweise, वो ऊच्सक्तर्णा क्या कर सकते है, बहुत